अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के कहकशां किताब से चैप्टर नंबर 11 पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है gubar khatir se teen khutoot। ठीक है, और ये जो चैप्टर है ये ख़त है, यानी कि मकतूब है। ठीक है, आप बोल सकते हैं लेटर, और हिंदी में बोला जाता है ख़त या फिर चिट्ठी। ठीक है, तो आप इसको लेटर बोलिए, ख़त बोलिए या चिट्ठी बोलिए, ठीक है, बात तो एक ही है, या फिर मकतूब बोलिए। तो ये चैप्टर ख़त है। देखिए, ये जो gubar Khatir लिखा है ना, ये gubar Khatir एक किताब का नाम है। ये gubar Khatir एक किताब है जिसमें टोटल 24 खुतूत हैं। कितने खुतूत हैं? 24 खुतूत, यानी कि 24 ख़त हैं, लेटर, चिट्ठी आप बोल सकते हैं। तो gubar Khatir नाम के इस किताब में कितने ख़त हैं? तो 24 ख़त हैं। ठीक, और उन 24 ख़त में से आप लोगों को 3 ख़तूत पढ़ना है, यानी कि 3 ख़त को पढ़ना है। और इसीलिए चैप्टर का टाइटल है gubar khatir se teen khutoot, यानी कि इस gubar Khatir नाम की किताब में से पूरा टोटल आप लोगों को 24 का 24 ख़त नहीं पढ़ना है, उसमें से सिर्फ 3 ही ख़त को पढ़ना है। ठीक, और यहाँ पर एक चीज़ और जान लीजिए, इस चैप्टर के लेखक यानी कि मुसन्निफ़ है maulana abul kalam azad, और इस gubar Khatir नाम के किताब के भी लेखक जो है ना, यानी कि इस gubar Khatir नाम के किताब में जो 24 ख़त है, उन 24 के 24 ख़त को maulana abul kalam azad ने लिखा था जब वो अहमदनगर की जेल में कैद थे। तब जब maulana abul kalam azad Ahmednagar की जेल में थे तो उस वक्त उनके पास समय ही समय था, तो अपने समय को बिताने के लिए उन्होंने अपने दोस्त जिसका नाम रहता है हबीबुर रहमान खां शेरवानी, हबीबुर रहमान को ना maulana abul kalam azad Siddique मुकर्रम भी कहते हैं। ठीक है, तो इन्हीं के पास, अपने दोस्त हबीबुर रहमान के पास ही ये ख़त लिखा करते थे। जेल में इनके पास समय ही समय था, तो ये अपने दोस्त हबीबुर रहमान को ख़त लिखते थे। लेकिन अफसोस की बात है कि वो ख़त हबीबुर रहमान के पास नहीं पहुंचती थी, क्योंकि उस वक्त के जेल का नियम था कि कोई भी कैदी जो है अगर कैद खाने में है, जेल में है, तो उसका कोई भी सामान बाहर नहीं जा सकता है। तो इन the same way maulana abul kalam azad Ahmednagar की जेल में थे, ख़त तो लिखते थे हबीबुर रहमान को, लेकिन उनका ख़त हबीबुर रहमान के पास नहीं पहुंचता था। लेकिन maulana abul kalam azad जब जेल से आज़ाद हो गए, it means jail से रिहा हो गए, तो उन्होंने अपने किसी दोस्त से बोला कि देखो मैंने ये 24 ख़त लिखे हैं अपने दोस्त हबीबुर रहमान को, ठीक है, तुम क्या करो, इन टोटल 24 के 24 ख़त को, लेटर को मेरे दोस्त हबीबुर रहमान को ले जाकर दे आओ ताकि वो पढ़ ले। अब जो उनका दोस्त था वो बोला कि इतने अच्छे तरीके से, इतने बेहतरीन ढंग से आपने इस ख़त को लिखा है अपने दोस्त हबीबुर रहमान को, तो सिर्फ इस ख़त को आपका दोस्त हबीबुर रहमान ही क्यों पढ़ेगा, पूरी दुनिया पढ़ेगी। और इस तरह उनका जो दोस्त है उन 24 के 24 ख़तूत को इकट्ठा किया और उसका एक मजमुआ बना दिया, it means किताब बना दिया, जिसका नाम हो गया gubar Khatir। ठीक है, और उस gubar Khatir नाम के किताब को पब्लिश कर दिया गया, शाये कर दिया गया। और इस तरह 24 के 24 ख़तूत का जो किताब बना जिसका नाम था gubar Khatir, उस gubar Khatir नाम की किताब को सिर्फ हबीबुर रहमान खां ही नहीं पढ़े, पूरी दुनिया के लोग पढ़े और सभी लोग maulana abul kalam azad को शाबाशी दिए, तारीफ़ किए और एक तरह से देखा जाए तो maulana abul kalam, abul kalam azad और भी ज़्यादा थोड़ा मशहूर हो गए। तो इस gubar Khatir नाम के 24 खतूत में से हम लोग 3 खतूत पढ़ेंगे और मैं आप लोगों को वन बाई वन करके तीनों खतूत का खुलासा करूँगी, हर चीज़ बताऊँगी। लेकिन सबसे पहले आप लोग maulana abul kalam azad के बारे में जान जाइए, ठीक है। तो देखिए, इनका असल नाम मोहिउद्दीन अहमद है। भले ही maulana abul kalam azad के नाम से ये फेमस हो गए, मशहूर हो गए, लेकिन इनका असल नाम यानी कि रियल नेम क्या है, मोहिउद्दीन। इनको एपीजे अब्दुल कलाम आप लोग मत समझिएगा। देखिए, एपीजे अब्दुल कलाम और maulana abul kalam azad में जो है ना फ़र्क है, ठीक है। तो maulana abul kalam azad अस-, इनका असल नाम मोहिउद्दीन है। एपीजे अब्दुल कलाम तो एक तरह से वो साइंटिस्ट थे और बहुत ज़्यादा वो शिक्षित थे, एक तरह से शिक्षा से भरपूर थे, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि maulana abul kalam azad ये भी तो पढ़े लिखे थे, ठीक है। तो इनकी पैदाइश की बात कर ले तो 1888 ईस्वी में हुई थी मक्का मुकरमा में, यानी कि जो कि अरब में है, तो ये अरब में पैदा हुए थे, ठीक है। और उसके बाद से इनके वालिद यानी कि इनके पिताजी का नाम था मौलाना खैरुद्दीन, ठीक है। और बचपन में ही मौलाना अबुल कलाम अपने पिता के साथ आ, क्या किए, हिंदुस्तान आ गए, यानी कि भारत में आ गए और भारत के कलकत्ता में रहने लगे। भले ही वो मक्का मुकरमा में पैदा हुए थे लेकिन हिंदुस्तान आ गए अपने पिताजी के साथ। और एक तरह से मौलाना अबुल कलाम का जो इब्तदाई शिक्षा थी, यानी कि इब्तदाई तालीम, शुरुआती शिक्षा, वो अपने पिता से हासिल की है। यानी कि शुरुआती शिक्षा जो है ना, इनके पिता मौलाना खैरुद्दीन maulana abul kalam azad को शुरुआती शिक्षा दिए, ठीक है। पढ़ाई लिखाई जो शुरुआती शिक्षा नहीं होता है पढ़ाने लिखाने का काम, वो मौलाना खैरुद्दीन यानी कि उनके पिताजी किए थे, ठीक है। और 1903 ईस्वी में महज़ 15 बरस की उम्र में रिसाला लिसानुल सिद्क़ शाये किया। इससे पहले मैं आप लोग को एक और बात बता दूं कि maulana abul kalam azad जब 15 साल के थे, लगभग 15 साल के, तो उनके पिताजी थे वो कुछ बच्चों को maulana abul kalam azad के पास भेज देते थे पढ़ने के लिए, और maulana abul kalam azad उस वक्त बच्चों को पढ़ाया भी करते थे, एक तरह से टीचिंग का भी काम किए हैं ये, ठीक है। और उसके अलावा ये शेर व शायरी भी करते थे। तो 1903 में महज जब वो 15 साल की उम्र के थे, यानी कि 15 साल के थे, तो उन्होंने एक रिसाला यानी कि पत्रिका, आप बोल सकते हैं पत्रिका जिसका नाम था लिसानुल सिद्क़, इन्होंने शाये किया था, प्रकाशित किया था, ठीक है, जो कि खूब चला। और उसके बाद से आगे बढ़िए 1906 और 7 में, 1906 नहीं तो 7 में मोहतरमा जुलेखा बेगम से शादी हो गई। किसकी? maulana abul kalam azad की, ठीक है। और 1908 में उनके वालिद का इंतकाल हुआ। 6 नहीं तो 7 में maulana abul kalam azad की शादी जुलेखा बेगम से हुई और उसके बाद से 1908 में ही मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के वालिद यानी कि उनके पिताजी का इंतकाल हो गया, ठीक है। वो कोई बीमारी के वजह से हुआ था, ठीक है।
आगे बढ़िए, उन्नीस सौ बारह ईस्वी में अल हलाल अखबार कलकत्ता से शाये किया, जो कि उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में बंद हो गया। maulana abul kalam azad जो है ना, वो उन्नीस सौ बारह ईस्वी में एक अखबार था जिसका नाम था अल हलाल, उसको शाये किए थे, प्रकाशित किए थे कोलकाता से। और ये जो अल हलाल नाम का अखबार था, इसको मतलब हिंदुस्तान के आज़ादी के जंग का कारण मान लिया गया, मतलब लड़ाई का कारण। सभी लोग सोचे कि जो लड़ाई हो रही है हिंदुस्तान में सिर्फ इसी अखबार की वजह से हो रही है, और इसीलिए उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में इस अखबार को, अल हलाल नाम के अखबार को बंद कर दिया गया। लेकिन maulana abul kalam azad चुप नहीं बैठे। जब उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में अल हलाल नाम के अखबार को बंद कर दिया गया ना, तो उन्नीस सौ पंद्रह नहीं तो सोलह ईस्वी में मौलाना अबुल कलाम अल हलाल नाम के अखबार के बदले एक अल बलाग नाम का अखबार शाये कर दिया, प्रकाशित कर दिया। ये जो था अल बलाग नाम का अखबार, इसको ना ही बंद किया गया बल्कि maulana abul kalam azad को उस जिस सूबे में वो रहते थे उससे बाहर निकाल दिया गया। ठीक है। और देखिए, अप्रैल उन्नीस सौ सोलह ईस्वी से लेकर जनवरी उन्नीस सौ बीस ईस्वी तक तकरीबन चौवालीस महीने रांची में नज़रबंद रहे थे maulana abul kalam azad। अप्रैल उन्नीस सौ सोलह से लेकर जनवरी उन्नीस सौ बीस तक तकरीबन चौवालीस महीने वो रांची में नज़रबंद रहे थे। ठीक है। और उसके बाद से उन्नीस सौ बीस में महात्मा गांधी के बुलावे पर कांग्रेस और खिलाफत तहरीक में शरीक हुए, फिर सियासी ज़िंदगी से कभी अलग नहीं हो सके। देखिए, उन्नीस सौ बीस में जब वो रिहा हो गए, यानी कि उन्नीस सौ सोलह से लेकर उन्नीस सौ बीस तक लगभग चौवालीस महीने तो वो रांची में नज़रबंद थे। लेकिन जब आ, वो आज़ाद हुए और उन्नीस सौ बीस में जो है ना महात्मा गांधी ने बुलाया, और महात्मा गांधी के बुलावे पर, ठीक है ना, मौलाना अबुल कलाम आकर कांग्रेस और खिलाफत तहरीक में शरीक हो गए। ठीक है, यानी कि कांग्रेस पार्टी ज्वाइन कर लिए, समर्थन में आ गए एक तरह से महात्मा गांधी के, और फिर सियासी ज़िंदगी से कभी अलग नहीं हो सके। और फिर वो अपने आप को कभी भी पॉलिटिक्स से अलग नहीं कर पाए, यानी कि जब वो उन्नीस सौ बीस में पॉलिटिक्स में आए ना, राजनीति करने में, तो बस वो राजनीति में ही रह गए, पॉलिटिक्स करना शुरू कर दिया। ठीक है, और ज़िंदगी ज़िंदगी भर पॉलिटिक्स में ही रहे, राजनीतिक में। ठीक है, तो अभी तो maulana abul kalam के आज़ाद के बारे में आप सेवेंटी परसेंट जान गए और थर्टी परसेंट आप लोगों को जानना बाकी है। तो मैं आप लोगों को इस बोर्ड को मिटाकर अभी maulana abul kalam azad के बारे में कुछ और डिटेल्स बताऊंगी, तो पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीन शॉट। अब चलिए आगे समझिए। देखिए, जब maulana abul kalam azad महात्मा महात्मा गांधी के बुलाए पर जब आए और कांग्रेस पार्टी ज्वाइन किए, उसके समर्थन में आए, तो काम करते रहे और महज पैंतीस बरस की उम्र में, यानी कि पैंतीस साल के जब थे maulana abul kalam azad, पैंतीस बरस की उम्र में उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में, ठीक है, कांग्रेस के सदर बना दिए गए। उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में जब वो पैंतीस साल के थे तो उनको कांग्रेस के सदर यानी कि कांग्रेस का प्रेसिडेंट बना दिया गया। ठीक है, और इसी तरह वो उन्नीस सौ चालीस से लेकर उन्नीस सौ छियालीस तक लगातार छः सालों तक वो कांग्रेस के प्रेसिडेंट बने रहे। ठीक है, और उसके बाद से जब वो प्रेसिडेंट के पोस्ट पर से उतरे, यानी कि उन्नीस सौ चालीस से लेकर उन्नीस सौ छियालीस तक तो वो प्रेसिडेंट बने रहे लगातार छः साल तक, और उसके बाद से मौलाना आज़ाद को हिंदुस्तान के पहले वज़ीर तालीम बनाए गए। ठीक है, मौलाना आज़ाद जो है, maulana abul kalam azad, उनको हिंदुस्तान का पहला वज़ीर तालीम यानी कि पहला शिक्षा मंत्री, एजुकेशन मिनिस्टर बना दिया गया। तो याद रखिएगा, हमारे हिंदुस्तान भारत के जो सबसे पहले शिक्षा मंत्री थे उनका क्या नाम है? तो maulana abul kalam azad, ये पहला शिक्षा मंत्री हैं। ठीक है, तो इनको बना दिया गया और इंतकाल हो गया था इनकी 22 फरवरी उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी को। maulana abul kalam azad की मौत बाईस फरवरी उन्नीस सौ, बाईस फरवरी उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में हुई थी, जब ये अभी वज़ीर तालीम थे यानी कि शिक्षा मंत्री के पोस्ट पर थे, तभी इनका इंतकाल हो गया। ठीक है, और इनकी कुछ किताबों का नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है, जैसे कि तज़किरा जो कि एक खुद नविस्त है। खुद नविस्त आप लोगों को पढ़ना है, मैं आप लोगों को बता दूंगी बाद में जब आप लोग का चैप्टर आएगा तब। एक है इंडिया वन फ्रीडम और एक है gubar Khatir, ये सब किताब के नाम हैं और वगैरह वगैरह इन्होंने ढेर सारी किताबें भी लिखी थी। तो ये हो गया maulana abul kalam azad के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। अब चलिए मैं आप लोगों को gubar khatir se teen khutoot जो पढ़ना है आप लोगों को वन बाई वन कर कर तीनों खतूत को बताती हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले ख़त की बात कर लूँ। पहले ख़त में maulana abul kalam azad अपने दोस्त हबीबुर रहमान खां शेरवानी से अपनी हाल चाल बताए हैं, खैरियत बताए हैं कि वो जेल की ज़िंदगी कैसे काट रहे हैं, कैसे जेल की जेल की ज़िंदगी होती है। ठीक है, और बोल रहे हैं कि मैं बचपन में बड़ा ज़हीन था और सभी बच्चे जो है ना, मैं बचपन में बाकी बच्चों से बहुत ज़्यादा यूनिक था। सभी बच्चे खेलने में ज़्यादा इंटरेस्ट रखते थे, वो जब खेलते थे तो मैं क्या करता था, किताब ले लेता था एक और कोने में चला जाता था और जाकर मैं किताबें पढ़ता था। मैं सब बाकी बच्चों से बहुत ही अलग था। ये अपने आप अपने बचपन के बारे में और अपनी ज़िंदगी के बारे में, अपने हालात के बारे में maulana abul kalam azad पहले ख़त में अपने दोस्त हबीबुर रहमान को बता रहे हैं। बता रहे हैं कि जिस तरह एक बांसुरी होता है अंदर से खाली होता है लेकिन फरियादों से भरा होता है, वही हाल मेरा है। जिस तरह बांसुरी होता है वो अंदर से खाली होता है लेकिन जब उसको बजाया जाता है ना तो लफ्ज़ों की भंडार लग जाती है, वो फरियादों से भरा होता है। इन द सेम वे वही हाल मेरा है, मैं भी अंदर से खाली हूँ लेकिन मुझे बहुत कुछ कहना है, मेरे अंदर भी फरियाद है, मैं भी बहुत कुछ कहना चाहता हूँ। ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। और इस पहले ही ख़त में वो बताए हैं कि ये जेल के बारे में बताए हैं कि जेल कितना दूर में फैला हुआ है। तो वो बता रहे हैं कि ये जो जेल है वो लगभग सौ गज़ दूरी में फैली हुई है। ये सारी चीज़ें डिस्कस की हैं पहले ख़त में। तो ये हो गया आप लोग का पहला ख़त कंप्लीट। अब बात कर लेते हैं दूसरे ख़त की कि आखिर दूसरे ख़त में maulana abul kalam azad अपने दोस्त हबीबुर रहमान से क्या-क्या बातें की हैं और क्या-क्या बातें बताए हैं। तो देखिए, दूसरे ख़त में सबसे ज़्यादा बात की है वो चाय की, चाय के बारे में डिस्कस किए हैं दूसरे ख़त में अपने दोस्त से। वो अपनी फेवरेट चाय बताए हैं कि मैं सबसे ज़्यादा जो हूँ ना चीन की चाय पिया करता हूँ, मेरा फेवरेट चाय चीन का चाय है, चाइना की, जिसका नाम है वाइट जास्मिन, जिसको उर्दू में कहते हैं यास्मीन सफ़ेद और ठेठ उर्दू में कहते हैं सफ़ेद चंबेली। तो वाइट जासमीन नाम का चाय जो कि चीन की चाय है, उसको मतलब बहुत ज़्यादा पीना पसंद करते हैं maulana abul kalam azad, इनका फेवरेट चाय है वो। और दूसरे ख़त में सबसे ज़्यादा विशेषता, क्वालिटी, तारीफ़ किए हैं वो चीन की चाय की, ठीक है। और बताए हैं कि जो चीन में, चीन में जो है ना पंद्रह सौ सालों से, पंद्रह सौ साल पहले से लोग चाय पीते आ रहे हैं और एक तरह से चाय जो है चीन में ही पैदा हुई थी, ठीक है। और जब देखे भारत में अंग्रेज़ आए तो देखे कि मतलब चीन के लोग चाय पी रहे हैं, चाय का पेड़ बहुत ही अच्छा है, ठीक है। तो वो क्या किए, चीन से पेड़ को उठा लाए भारत में और भारत में लगाना शुरू कर दिए अंग्रेज़ लोग, ठीक है। लेकिन फिर भी भारत में उस तरह का पेड़ नहीं उगा, वैसी गुणवत्ता वाला पेड़ नहीं उगा जो कि चीन में उगता है, ठीक है। तो और ये भी बात बताया है maulana abul kalam azad कि आखिर चाय का मतलब क्या होता है। चाय का मतलब होता है कि उसमें सिर्फ पानी रहना चाहिए और चाय पत्ती रहना चाहिए, अदरवाइज़ और कुछ भी नहीं। उसी को तो चाय कहते हैं, ये तो ऑब्वियसली बात है, चाय उसी को कहते हैं जिसमें सिर्फ पानी हो और चाय पत्ती हो, ठीक है। लेकिन जब से ये अंग्रेज़ लोग आए, कौन बता रहे हैं, maulana abul kalam azad बता रहे हैं अपने दोस्त हबीबुर रहमान को कि जब से ये अंग्रेज़ लोग आए ना, तब से उस चाय को जिसमें सिर्फ पानी और चाय पत्ती रहता है, उस चाय में वो दूध डालना शुरू किए, फिर चीनी, फिर लौंग, इलायची, अदरक डाल डालकर उस चाय को सयाल हलवा बना दिए, ठीक है। एक तरह से हलवा, चाय पत चाय में सिर्फ चाय पत्ती और पानी रहना चाहिए, लेकिन उसमें दूध, चीनी, लौंग, इलायची, अदरक डाल डालकर उसको हलवा बना दिए लोग, ठीक है। तो एक एक तरह से अलग ही तरीका हो गया भारत में चाय पीने का, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ना ये maulana abul kalam azad दूसरे ख़त में चीन की चाय की बड़ाई की है, तारीफ़ की है और भारत की चाय की थोड़ी बुराई किए हैं कि मतलब भारत में चाय को लोग हलवा बना देते हैं, उसमें दूध, चीनी, चाय पत्ती डाल डोल कर, ठीक है। बल्कि चाय उसे कहते हैं जिसमें सिर्फ पानी और चाय पत्ती हो, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का दूसरा ख़त। अब बात कर लेते हैं तीसरे ख़त की। तीसरे ख़त में जो है ना ये अपने बीवी के बारे में बताए हैं अपने दोस्त हबीबुर रहमान को कि उनकी जो बीवी है maulana abul kalam azad की, वो बहुत ज़्यादा एक तरह से देखभाल करने वाली हैं, बहुत ज़्यादा सच्ची हैं, अच्छी हैं, साथ देने वाली हैं, साथ निभाने वाली हैं, ठीक है। और जब ये जेल ही में थे ना maulana abul kalam azad, तभी इनकी बीवी का इंतकाल हो गया, ठीक है। जब इनकी बीवी का इंतकाल हुआ तो ऐसा होता है कि जो इंसान जेल में है ना, अगर उसके किसी घर के सदस्य का इंतकाल हो गया, किसी रिश्तेदार की इंतकाल हो गई, तो वो क्या कर सकता है, आवेदन लिखकर वो जनाजा का नमाज़ पढ़ने के लिए जा सकता है। तो इनकी बीवी का इंतकाल हुआ था तो maulana abul kalam azad के पास मौका था कि वो आवेदन लिखकर क्या करे, अपनी बीवी के जनाजे में शरीक हो जाए, अपनी बीवी का जनाजा देने जाए, लेकिन फिर भी इनके ये अपने मौके को गंवा दिए।
मौलाना अबुल कलाम जो है ना अपनी बीवी के जनाजे में नहीं गए। क्यों नहीं गए मैं आप लोगों को बताती हूँ। maulana abul kalam azad को जेल से बाहर निकलने के लिए आवेदन लिखना पड़ता और आवेदन में लिखना पड़ता, सेवा में महोदय कृपया आप मुझे कुछ दिन के लिए जाने दें, मुझे मेरे रिश्तेदार की मौत हो गई है। तो इस तरह maulana abul kalam azad अब मतलब फिरंगियों को एक तरह से अंग्रेज़ों को इतना रिस्पेक्ट नहीं देना चाहते थे, ठीक है, और इसी वजह से वो आवेदन नहीं लिखे, उतना रिस्पेक्ट नहीं देना चाहते थे, इज़्ज़त नहीं देना चाहते थे, इसीलिए वो आवेदन नहीं लिखे और वो अपनी बीवी के जनाजे में भी नहीं गए, ठीक है। सोचिए कितना नफ़रत करते थे maulana abul kalam azad अंग्रेज़ों से, ठीक है। तो ये बात थी। और अपनी बीवी के मतलब ढेर सारी गुणों को बताया है कि मैं रात भर जब 12 बजे रात तक किताबें पढ़ता था तो वो भी मेरे साथ रात तक जगती थी और मेरे साथ जो है ना पंखा डुलाती रहती थी। मैं बोलता था कि सो जाओ तो बोलती थी कि नहीं आप पढ़िए ना, मैं डुला रही हूँ पंखा, तो साथ देने वाली थी एक तरह से। और इसी ख़त में, तीसरे ख़त में ही वो बताए हैं कि इसी जेल में है ना, जिस जेल में मैं रह रहा हूँ, इसी जेल में एक कब्र है, ठीक है। वो कब्र को, उस कब्र से होकर मैं जब भी, भी गुज़रता हूँ ना तो ऐसा लगता है कि उस कब्र में जो जिस इंसान का मतलब, अ, बोलिए जिस इंसान को दफनाया गया ना, वो मेरा कोई अपना है, मतलब उस कब्र से मेरा कोई रिश्ता है। इस तरह की बातें जो है ना तीसरे ख़त में बताए हैं। तो ये हो गया आप लोगों का वन बाई वन कर कर मैं आप लोगों को तीनों ख़त के बारे में बता दी कि आखिर तीनों ख़त में maulana abul kalam azad अपने दोस्त हबीबुर रहमान को क्या-क्या बातें बताए हैं और क्या-क्या बातें की हैं तीनों ख़त में। तो I think आप लोगों को समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन है इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से आप लोग को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। And most of the all don't forget to hit the bell icon. आप लोग बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाना मत भूलिएगा। जब आप लोग घंटी को दबाएंगे ना तो ऑल का ऑप्शन आएगा, तो आप लोग को ऑल पर क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।